हे दोस्तों, मैं हूं मृण्मय, the dark talks के एक और एपिसोड में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो एक लड़की के ऊपर है और इस लड़की का नाम है gypsy rose blanchard. और दोस्तों, ये लड़की ऐसी दिखती है। अब दोस्तों, ये लड़की ऐसा इसीलिए दिखती है क्योंकि इस लड़की को बहुत सारे क्रॉनिक बीमारियां हैं। ये बीमारियां हैं sleep apnoea, leukaemia, asthma and muscular dystrophy. ये लड़की एक टीनेजर है, लेकिन इसका जो ब्रेन है वो एक सात साल के बच्चे की तरह है, क्योंकि बर्थ के दौरान इसको ब्रेन इंजरी भी हो गया था। ये ठीक तरह से चल भी नहीं पाती है। ये जो व्हील चेयर है, ऑटोमेटिक व्हील चेयर से चलती है, क्योंकि ये अपने ग्रैंडफादर के साथ कहीं पे जा रही थी उनके बाइक पे, तो उनका एक्सीडेंट हो गया था इसके बचपन में, तब से ये ऐसे व्हील चेयर में रहती है। और दोस्तों, यहाँ तक कि ये खाना भी खुद नहीं खा पाती है। इसको फूड पाइप इसके अंदर परमानेंटली फिट किया गया है ताकि इसको खाना खिलाया जा सके। देख के ही लगता है कितना मतलब ख़राब एक स्थिति में ये लड़की है। और इसकी ये हालत कैसे हुई, किसने इसकी ये हालत की, इसी के ऊपर ही आज की ये कहानी है। दोस्तों, मैं शाउट आउट देना चाहूँगा सुजीत कुमार का, जिन्होंने ये कहानी मुझे सजेस्ट की थी। Thank you so much bro. तो दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे यूपीआई के थ्रू डोनेट भी कर सकते हैं। मेरा यूपीआई आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और स्क्रीन में भी कोड शो हो रहा होगा। तो चलिए अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, gypsy rose blanchard का जन्म हुआ था 27 जुलाई 1991 को अमेरिका के लुइजियाना जो स्टेट है वहाँ का गोल्डन मीडो ये जो एरिया है वहाँ पे इसका जन्म हुआ था। इसके पेरेंट्स का नाम है Rod Blanchard and Dee Dee Blanchard. जिस समय जिप्सी के पेरेंट्स का जो शादी हुआ था उस समय जो रॉड है जिप्सी के फादर, वो सिर्फ 18 साल का था और उसकी माँ dee dee blanchard 24 years की थी। और इनका जो शादी है वो सिर्फ 6 महीने चला था। आप सोच सकते हैं कि कोई अगर 18 साल का लड़का फादर बन जाए, बाप बन जाए, तो उसका मतलब मेंटल स्टेट कैसा होगा। ऑब्वियसली शायद वो ये बच्चा नहीं चाहता होगा। फिर जब बच्चा हो गया तब उसको लगा कि वो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठा पाएगा, इसीलिए उनका काफ़ी झगड़ा वगैरह भी हुआ dee dee blanchard के साथ और उनका डिवोर्स हो गया। लेकिन डीडी से डिवोर्स के बाद भी वो उसके साथ कांटेक्ट में रहा और जो बच्ची है उसकी gypsy rose, उसके लिए लगातार मंथली बेसिस में पेमेंट करता रहा। और दोस्तों, इस कहानी में जो दो मेन कैरेक्टर्स है वो है gypsy rose जिसके ऊपर ये कहानी है और उसकी माँ dee dee blanchard. अब शुरुआत से ही जो dee dee blanchard है वो एक एकदम आइडियल माँ जैसा वो दिखाती है, एक आइडियल पेरेंट जिसको बोलते हैं, जो अपने बच्चों का ध्यान रखती है, उनके जो नीड्स है उसको पूरा करती है और अपने बच्चे के लिए वो कुछ भी कर सकती है। लेकिन दोस्तों, जिप्सी की माँ dee dee blanchard के मन में एक बहुत बड़ा डाउट था और वो डाउट ये था एक प्रॉब्लम बोल सकते हैं, और वो ये था कि उसको लगता था कि उसकी बेटी gypsy rose बीमार है। ऐसे ही कभी कभी हमको भी नहीं लगता कि समझो हम किसी का बहुत केयर करते हैं तो उनको अगर कुछ ज़रा सा भी कुछ हो जाए, ज़रा सा भी वो अगर बोल दे कि बुखार आया करके, तो हम लोग थोड़ा टेंशन में आ जाते हैं। इसी तरह की चीज़ थी, लेकिन ये dee dee blanchard थोड़ा ज़्यादा करती थी। वो gypsy rose के प्रति बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव थी और छोटी छोटी बातों को ही वो सीरियसली ले लेती थी कि कुछ हो तो नहीं गया, कोई बीमारी तो नहीं है जिप्सी को। जब gypsy rose सिर्फ एक इन्फेंट थी, एकदम मतलब बच्ची जो थी, तभी डीडी उसको एक दिन हॉस्पिटल लेके जाती है और वो डॉक्टर्स को बोलती है, इलाज शुरू होने से पहले आप सोचिए, वो डॉक्टर्स को बोलती है कि मेरे बच्चे को स्लीप एपनिया है। दोस्तों मैं बता दूं, ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें सोते सोते सांस लेना बंद हो जाता है। मतलब आप तो सो रहे हैं लेकिन आप सांस नहीं ले रहे हैं और इससे मौत भी हो जाती है इस बीमारी से। अब डॉक्टर्स जब उसके बात पर यकीन करके फिर उसका इलाज वगैरह करते हैं, टेस्ट करते हैं, फिर मालूम चलता है कि इस बच्ची को तो स्लीप एपनिया नहीं है, लेकिन डीडी फिर भी कन्विंस नहीं होती और उसके मन में ये डाउट रहता है कि इस बच्ची को ये सब बीमारियां हैं। अब धीरे धीरे ये चीज़ और ज़्यादा बढ़ती जाती है और ज़्यादा बढ़ती जाती है और जब जिप्सी थोड़ी और बड़ी हुई तब फिर डीडी को लगने लगा कि उसको क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स इस तरह की भी बीमारी है उसका है। और तब से लेकर वो gypsy rose का ज़रूरत से ज़्यादा ही ध्यान रखने लगी। वो उसको कुछ मतलब करने ही नहीं देती थी, किसी भी चीज़ की तरफ एक्सपोज होने नहीं देती थी, क्योंकि उसको लगता था कि कोई बीमारी इसको पकड़ लेगी। जब gypsy rose आठ साल की थी तब वो अपने ग्रैंडफादर के साथ एक बाइक राइड पे गई थी और फिर उनका एक छोटा सा एक्सीडेंट हो जाता है, वो लोग गिर जाते हैं और gypsy rose को सिर्फ एक ऐसे जो हाथ है, हाथ के पास उसको थोड़ा सा चोट लगता है, लेकिन इस चीज़ को dee dee blanchard ने इतना ज़्यादा बड़ा बना दिया, इतना ज़्यादा, वो डॉक्टर्स के पास गई, यहाँ वहाँ दिखाया और फिर उसको लगने लगा कि अब ये चल ही नहीं पाएगी। और इस वजह से डॉक्टर्स के मना करने के बाद भी उन, उसने मतलब डॉक्टर्स को इस तरह से कन्विंस कर दिया और डॉक्टर्स ने भी फिर जिप्सी को व्हील चेयर रिकमेंड कर दिया। और उसके बाद से यानी कि जब वो आठ साल की थी, gypsy rose व्हील चेयर में बैठ के यहाँ वहाँ जाने लगी। अब सोचिए दोस्तों, वो तो सिर्फ आठ साल की एक बच्ची है, लेकिन उसकी माँ ने उसको ऐसा कन्विंस कर दिया, ऑब्वियसली वो अपने माँ की बात ही मानेगी, उसकी माँ ने उसको ऐसा कन्विंस कर दिया कि हाँ मुझे व्हील चेयर की ज़रूरत है। अब दीदी के इस तरह के बिहेवियर से उसके जो परिवार वाले हैं या फिर जिप्सी का जो असली फादर रॉड है, वो भी चिंता में आ गए थे और उन्होंने इसको पूछा कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए, बच्ची को शायद कोई इतनी मतलब गंभीर बीमारी है भी नहीं। लेकिन दीदी किसी की एक नहीं सुनती और जब ये लोग ज़्यादा ही क्वेश्चन करने लगे तो वो जिस जगह पे थी वो जगह छोड़ के भी वहाँ से वो लोग चले गए। उस नए जगह पे जाकर डीडी ने एक अपार्टमेंट भाड़े पे ले लिया और वहाँ पे फिर gypsy rose और वो रहने लगी। और फिर उनका घर कैसे चलता था, क्योंकि डीडी कुछ करती नहीं थी। वो क्या करती थी, अमेरिका में शायद डिसेबिलिटी अगर किसी को है तो उसको पैसे वगैरह मिलते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसी सब पैसे से ये चलती थी। वहाँ पर जाकर भी मतलब उस नए जगह पे जाकर भी डीडी हमेशा मतलब उनका डॉक्टर के यहाँ हॉस्पिटल ट्रीटमेंट सेंटर के यहाँ आना जाना लगा ही रहता था, क्योंकि डीडी को लगता था कि उसकी जो बेटी है वो बहुत ही ज़्यादा बीमार है, बहुत ही ज़्यादा। तो वहाँ पे जाके भी एक नए डॉक्टर को उन्होंने कंसल्ट किया और उस नए डॉक्टर को डीडी मतलब खुद से ही डायग्नोस करती थी अपनी बेटी को। वो बोलती थी उसको क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी ये सब की बीमारी है। और यहाँ तक कि ऐसी ऐसी भी बातें वो बोलने लगी कि अब gypsy rose को विजन का भी प्रॉब्लम हो रहा है। मतलब ऐसी शायद कोई ही बीमारी बची है, सीरियस बीमारी, जो उसकी माँ नहीं बोल रही थी कि जिप्सी को है। लेकिन जब दोस्तों उस डॉक्टर ने सारे के सारे मेडिकल टेस्ट किए तब मालूम चला कि जिप्सी को तो कोई भी बीमारी नहीं है। मतलब उन टेस्ट के जो रिजल्ट्स है उनमें कुछ भी, उनमें पॉजिटिव ऐसा कुछ भी नहीं आया था। लेकिन जब उसकी माँ बोल रही है तो डॉक्टर्स ने उसकी माँ पर विश्वास किया और बहुत ही ज़्यादा मतलब इतने छोटे एक बच्ची को सीजर्स वाले पेन किलर्स इस तरह के बहुत ही जो स्ट्रॉन्ग मेडिसिन है वो सब प्रेस्क्राइब कर दिए। और ऐसा करते करते काफ़ी टाइम बीत रहा था और ये दोनों माँ बेटी फिर ऐसे ही रह रहे थे, हॉस्पिटल आना जाना इन लोगों का लगा रहता था। अब वक्त आ गया था 2005 जब उस जगह पर हरिकेन कटरीना करके एक बहुत बड़ा तूफान आया था और उस तूफान में इनका जो घर है वो भी एकदम तबाह हो गया था और इसकी वजह से फोर्सफुली उनको वहाँ से उस जगह को छोड़कर मिजोरी करके जो जगह है वहाँ पे जाके ये लोग बस गए। अब वहाँ पे जाके दोस्तों क्या हुआ, ये जो gypsy rose है और उसकी माँ dee dee blanchard है, ये दोनों वहाँ पे एक लोकल सेलिब्रिटी जैसा बन गए। वहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन था rights of disabled people and the sick, तो ये लोग उसके मेंबर हो गए और जैसे कि मैंने आपको कहा एक स्मॉल टाउन में ये लोग थोड़ा सेलिब्रिटी जैसा बन गए, हर कोई इनको पहचानने लगा। हैबिटेट फॉर ह्यूमैनिटी करके किसी एनजीओ ने इनको एक नया घर भी बना के दिया जो काफ़ी अच्छा घर था। एक और है मेक ए विश फाउंडेशन, इन्होंने इन दोनों को एक डिज्नीलैंड का ट्रिप भी स्पॉन्सर किया जिसमें एक कॉन्सर्ट के जो बैक स्टेज पासेस है वो भी इनको मिले। यानी कि आप सोचिए कि ये जो डिसेबल है बच्ची, जिप, यानी कि आप सोचिए कि ये जो बच्ची gypsy rose डिसेबल्ड है, इसकी वजह से इन दोनों को मतलब माँ बेटी को काफ़ी फ़ायदा हो गया, फ्री में घर भी मिल गया। तो अभी तक तो ये कहानी काफ़ी नॉर्मल लग रही होगी आपको, लेकिन दोस्तों हमेशा ये फन एंड गेम्स नहीं होता है, हमेशा ये कोई फेरी टेल नहीं होता है और ये कहानी भी अभी बहुत ही एक सिनिस्टर मोड़ लेने वाली है। अब क्या हुआ, जब ये दोनों काफ़ी फेमस हो गए, पेपर वगैरह में इनके आर्टिकल्स आने लगे, स्पेशली जो माँ है dee dee blanchard है, उनके लिए काफ़ी कुछ लिखा गया कि कितनी अच्छी औरत है, अपनी बच्ची जो डिसेबल्ड है उसका इतना ख्याल रखती है, उसके लिए अपनी लाइफ को ही उसने सेक्रीफाइस कर दिया। जब इस तरह की चीज़ें पेपर मैगजीन वगैरह में आने लगी तो कुछ डॉक्टर्स ने ऐसे हेल्प आगे बढ़ाया कि हम इसका इलाज फ्री में कर देंगे अगर ये अच्छी नहीं हो रही है तो।
और इसी चीज़ के साथ एक डॉक्टर थे जिनका नाम था डॉक्टर फ्लास्टरस्टाइन। तो इन्होंने हेल्प ऑफर की और फिर dee dee blanchard gypsy rose को लेके उनके क्लिनिक में गई। जब इस डॉक्टर ने उसका मतलब काफ़ी एक्सपीरियंस डॉक्टर थे ये, जब इस डॉक्टर ने जिप्सी का पूरा टेस्ट किया, इसको पूरी अच्छे तरह से इसका चेकअप किया, तब उस डॉक्टर को लगा कि अरे इस बच्ची में तो कोई भी बीमारी नहीं है, सभी इसके जो टेस्ट हैं सभी के सभी जो निगेटिव हैं, कोई भी बीमारी इसको नहीं है। तब इस डॉक्टर ने उसके माँ को कहा कि आप जो बोल रहे हैं वो एक्चुअली करेक्ट नहीं है, इस बच्ची को तो कोई भी बीमारी नहीं है, ये चल भी सकती है, खा भी सकती है। तब फिर डीडी ने बोला कि नहीं नहीं आप ऐसा मतलब उस डॉक्टर के साथ ही वो आर्ग्यू करने लगी। और फिर जब डॉक्टर ने बोला कि इसके प्रीवियस मेडिकल रिकॉर्ड्स दिखाइए, तब डीडी ने कहा कि जो हरिकेन कटरीना आया था उसमें घर तबाह हो गया, सभी डॉक्यूमेंट्स गायब हो गए। तब उस डॉक्टर ने पहली बार उस डॉक्टर ने सस्पेक्ट किया कि ये माँ कुछ गड़बड़ है, क्योंकि इस बच्ची को कोई भी बीमारी नहीं है और ये माँ बोल रही है, ज़बरदस्ती बोल रही है कि इसको ये सब बीमारी है। तब डॉक्टर ने ये जो पूरा मामला है उसको बहुत ही सस्पिशियस लगा और जब उसको लगा तो जो dee dee blanchard है उसने उस डॉक्टर के पास फिर दोबारा जाना ही बंद कर दिया। उस वो डॉक्टर भी अगर चाहता तो इस चीज़ को पुलिस या फिर कोई एजेंसी को बता सकता था, लेकिन पता नहीं किसी वजह से उसने ऐसा कुछ नहीं किया। अब 2010 आ गया था दोस्तों और उसकी माँ dee dee blanchard gypsy rose की जो उम्र है वो 14 साल बताती थी, जबकि वो 19 इयर्स की हो गई थी, यानी कि एकदम बालिग हो गई थी वो। अब जब वो इतनी बड़ी हो ही गई थी और उसकी माँ उसको इतना मतलब दबा के रखती थी, लेकिन फिर भी इंटरनेट से या फिर यहाँ वहाँ से बुक्स वगैरह पढ़ के ये थोड़ा सा एडुकेटेड हो गई थी। लेकिन इसकी माँ इसको स्कूल भी नहीं भेजती थी, ये कभी स्कूल भी नहीं गई, लेकिन फिर भी इसको पढ़ना लिखना उतने gypsy rose ने खुद को ये सब सिखाया था बुक्स वगैरह सब पढ़ के। और उसका जब दिमाग ठीक ही है तो मेंटली भी वो थोड़ा सा डेवलप हो गई। उसको भी शक होने लगा कि इसकी माँ का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो है, कुछ ना कुछ मतलब इशू है जिसकी वजह से वो ऐसा करती है, ऐसा बोलती है कि तुम बीमार हो, तुम बीमार हो करके। बचपन में तो बचपन में तो वो मान लेती थी उसकी माँ जो कहती थी, लेकिन अभी वो बड़ी हो गई है। अब जब वो बड़ी हो गई है तो उसको भी फ्रीडम चाहिए, उसको बाहर जाना चाहिए, लेकिन उसकी माँ उसके लाइफ को करीब पिछले 20 साल से कंट्रोल कर रही है। तब gypsy rose को लगा कि मुझे इस, ये जो जेल एक बन चुका था उसका घर ही, तो इस जेल से मुझे भागना है, एस्केप करना है। और इसके लिए उसने काफ़ी कुछ ट्राई किया। ऑनलाइन कई लोगों से उसने बातें की। एक नेबर में एक लड़की थी जो उससे बड़ी थी और वो उसको बिग सिस्टर समझती थी, उसको भी उसने बहुत सारी चीज़ें बताई थी और बोला था कि मुझे एक्चुअली ऐसा बीमारी कुछ भी नहीं है, लेकिन कोई भी इसकी मदद नहीं कर रहा था इसको एस्केप करने में। एक ऐसी घटना हो गई थी जिसमें gypsy rose खुद चल के, जो लड़की सबके सामने इतने सालों से व्हील चेयर में चल रही थी, वो एक दिन खुद अपने पैरों में चल के नेबर्स के घर जाती है और उनको मदद मांगती है कि मुझे किसी भी हालत में हॉस्पिटल लेके जाया जाए। लेकिन उसी ऐन वक्त पर dee dee blanchard आके उनको रोक लेती है, कुछ ना कुछ बोल के इस पूरे इंसिडेंट को वो टाल देती है। एक और भी ऐसा इंसिडेंट हुआ था जिसमें जो gypsy rose है वो ऑनलाइन एक आदमी से मिलती है और उस आदमी से फिर वो फिजिकली भी मिलती है कहीं पे जाकर, और वो दोनों एक होटल रूम में चले जाते हैं। और इस बात का पता फिर डी डी विलियम्स को कुछ देर बाद लगता है और वो सीधा उस होटल में चला जाता है और वहाँ पे जब होटल का दरवाज़ा खुलता है तो वो देखते हैं कि दोनों मतलब ऐसे बातें कर रहे हैं, gypsy rose और वो आदमी। और फिर वो फिर gypsy rose को बोलती है कि तुम अभी मेरे साथ घर चलो, अगर तुम मेरे साथ चलते हो तो मैं इस आदमी को जाने दूंगी, मतलब कोई कंप्लेन वगैरह पुलिस को नहीं करूँगी। अब इस डर से कि वो आदमी कहीं फंस ना जाए, gypsy rose अपनी माँ के साथ चली जाती है। और फिर उस दिन दोस्तों, उस दिन रात को जब gypsy rose दोबारा अपने घर आ जाती है तो उसकी माँ एक बहुत बड़ा हथौड़ा लेके आती है और उसका जो gypsy rose का फ़ोन है, लैपटॉप है, वो उसके सामने तोड़ देती है और उसको धमकी देती है कि अगर तुम कभी फिर दोबारा एस्केप करने की कोशिश की, मुझे छोड़ के जाने की कोशिश की, तो तुम्हारा भी मैं यही हाल करूँगी। तो एक तरह से जान से मारने की धमकी वो अपनी बेटी को दे देती है। तो अब तक तो आपको मालूम चल ही गया होगा कि जो dee dee blanchard है वो अपने बेटी को करीब 20 साल से जब से वो पैदा हुई है उसको टॉर्चर कर रही है और उसको एक घर में एक तरह से उसको कैदी बना के रख दिया है। अब इस चीज़ से निकलने के लिए, अपने माँ के अत्याचारों से बचने के लिए, अब जो gypsy rose है वो एक काफ़ी खतरनाक और सिनिस्टर प्लानिंग वो करती है। वो फिर से इंटरनेट पे लोगों से रैंडम चैट्स करना शुरू कर दिया और ऐसे ही एक ऑनलाइन चैट रूम में उसको एक लड़का मिलता है जिसका नाम है nicholas godejohn, जो कि एक तेईस साल का लड़का है। इस लड़के का भी एक क्रिमिनल इतिहास था और ये एक मेंटल पेशेंट भी है। अब gypsy rose और ये जो गोडजॉन है इनके बीच में दोस्ती होती है ऑनलाइन ही और ये लोग बातें करना शुरू कर देते हैं और बहुत ही जल्द इनकी जो बातें हैं वो रोमांटिक ऐसा वे में चली जाती है। ऑनलाइन बात करने के कुछ ही महीनों बाद जो nicholas godejohn है वो इसको मिलने भी आता है जिप्सी को और छुप छुपा के ही ये लोग कहीं पे मिलते हैं और इनके बीच में शारीरिक संबंध भी होता है उस समय। तो आप सोच सकते हैं कि ये रिलेशनशिप मतलब काफ़ी आगे बढ़ गया है। gypsy rose को ऐसे ही एक आदमी की तलाश थी जो उसका एक तरह से एक तरह से ये परियों की कहानी जैसा है दोस्तों। एक मूवी है टेंगल्ड, वो भी शायद इसी कहानी से ही प्रेरित थी। उस कहानी में भी ऐसा होता था कि एक लड़की एक टावर में उसको कैद करके रखती थी उसकी माँ, और एक राजकुमार जैसा होता है तो वो इसको बचाता है अपने माँ के अत्याचारों से। तो बिल्कुल उसी तरह की एक किताबी कहानी ये होने वाली थी।
जिप्सी ऑनलाइन एक ऐसे लड़की को ढूंढ रही थी जो इसको प्यार करे, इसको रेस्पेक्ट करे, और ऐसा ही ये nicholas godejohn भी उसको मिल गया था और फिर उनका रिलेशनशिप भी काफ़ी आगे बढ़ गया था। और फिर जिप्सी उसको अपने बारे में बोलती है कि कैसे उसकी माँ उसको ऐसे कैद करके रखती है, जो बीमारी नहीं है वो भी बोलती है कि मुझे है, और इस तरह से टॉर्चर करती है मतलब। और ये दोनों फिर एक होने के लिए बहुत ही खतरनाक प्लान करते हैं और dee dee blanchard को मारने का प्लान करते हैं, क्योंकि जिप्सी के अनुसार अब ये एक लास्ट रिजॉर्ट ही बच गया था उसके पास अपने माँ के जो एब्यूज से बचने के लिए। उन्होंने ऐसा प्लान किया कि जो गोडजन है वो उसके घर आएगा और रात को आएगा, मतलब जब लोग सो गए होंगे, और जो जिप्सी है वो घर का दरवाज़ा खोलेगी, गोडजन अंदर आएगा और उसके माँ को चाकू वगैरह से वो मारेगा। और जून 2015 में दोनों ने ठीक ऐसा ही किया। dee dee blanchard रात का टाइम था, वो अपने बेडरूम में चली गई और वहाँ पे सो गई, लेकिन जिप्सी सिर्फ सोने का नाटक कर रही थी। फिर रात के एक वक्त nicholas godejohn जो है वो उनके घर आया। जिप्सी ने ही दरवाज़ा खोला और वो उसके माँ के जो बेडरूम है वहाँ पे जाकर उसने dee dee blanchard को सत्रह बार चाकू मारकर उसकी हत्या कर दी। इस घटना के दौरान जिप्सी एक बाथरूम में छुपी हुई थी। ये खून करने के बाद दोनों ने मिलकर खून वगैरह थोड़ा सा साफ किया और वहाँ से अपने घर से चार हज़ार डॉलर्स चोरी करके वो लोग वहाँ से भाग गए। उसके बाद दोस्तों कई दिन गुजर गए और लोगों ने देखा कि जो घर एकदम सुनसान पड़ा हुआ है, उसकी माँ dee dee blanchard नहीं दिख रही है, जिप्सी नहीं दिख रही है। लोग उसको फ़ोन करते थे, कोई आंसर नहीं देता था। तब पुलिस को खबर दी गई और जब पुलिस उस घर के अंदर गई तो उन्होंने देखा कि dee dee blanchard की जो लाश है वो बिस्तर पर पड़ी हुई है और उस घर में gypsy rose नहीं है। सभी लोगों को पहले लगा कि शायद किसी ने इसके माँ का खून कर दिया और फिर gypsy rose को किडनैप कर लिया, लेकिन ठीक एक या दो दिन बाद ही दीदी विलियम्स के जो फेसबुक अकाउंट है उसमें एक पोस्ट आता है जिसमें ये लिखा हुआ था, और ये बात gypsy rose नहीं लिखी थी। अब जिस कंप्यूटर से ये लिखा गया ऑब्वियसली वो इजीली ट्रैक हो जाता है, तो पुलिस ने जब ये ट्रैक किया तो उन्हें मालूम चला कि ये जो कंप्यूटर है, ये जो जगह है, वो है nicholas godejohn का जो घर है वहाँ पे। और जब पुलिस वहाँ पे गई तो वहाँ पे जो था वो देख के पुलिस भी हैरान हो गई, क्योंकि पुलिस तो अभी तक ये सोच रही थी कि gypsy rose का भी किडनैप हो गया है, लेकिन वहाँ पर वो लोग जस्ट खाना खाने वाले थे, निकोलस और फिर gypsy rose और भी दो तीन लोग कोई और थे। पुलिस ने फिर वहाँ जाके इन दोनों को, यानी कि gypsy rose और nicholas godejohn को गिरफ्तार कर लिया। और गिरफ्तार करते ही ये पूरा मामला पूरे प्रेस में आ गया और सभी लोगों के माइंड में ये क्लियर हो गया। और ये मामला ये था दोस्तों कि जो gypsy rose है वो एक्चुअली कोई भी बीमार बीमार नहीं है, वो बचपन से ही हेल्दी है। लेकिन उसकी माँ जो है वो सभी के सामने ऐसा पोर्ट्रे करती थी कि gypsy rose बीमार है और इतने दिनों तक यानी कि 20 सालों तक उसने ये जो नाटक है ये कंटिन्यू रखा कि gypsy rose बीमार है। लेकिन अपने माँ के इस एब्यूज़ और इस जेल से निकलने के लिए gypsy rose ने इस लड़के से दोस्ती की और उसकी मदद से उसकी माँ का खून किया और वो आज़ाद घूमना चाहती थी। लेकिन ऑब्वियसली वो लोग इतने स्मार्ट नहीं थे, एक क्राइम को कैसे छुपाना है वो लोग को नहीं पता था। और इन सब जो छोटी छोटी चीज़ें थी, मर्डर ओपन भी नहीं छिपाया था, वो सब पूरा सबूत पुलिस वालों को मिल गया और इन दोनों को फिर गिरफ्तार कर लिया गया। जब पुलिस को gypsy rose मिली तब वो 20 साल के भी ऊपर हो गई थी, लेकिन उसकी माँ पोर्ट्रे कर रही थी कि ये सिर्फ एक टीनेजर है। जब उसके अरेस्ट के बाद उसका पूरी तरह से फिजिकल और साइकेट्रिक जो चेकअप होता है वो किया गया, तब ये एकदम प्रूफ हो गया कि gypsy rose जो बोल रही है वो एकदम सच बोल रही है। ये लड़की बिल्कुल पूरी तरह से मैच्योर है और इसका कोई भी बीमारी नहीं है जो इसकी माँ बोलती थी। लेकिन दोस्तों जो भी हो, dee dee blanchard एक इविल महिला थी जिसने अपनी बेटी को ऐसे कैद करके रखा था, उसको टॉर्चर किया था, लेकिन फिर भी खून तो हुआ है। और इस खून के लिए जो gypsy rose है उसको 10 साल की सज़ा हुई, अदालत ने उसको सज़ा दी। और जो लड़का था nicholas godejohn, उसको उम्र कैद की सज़ा हुई, क्योंकि उसी ने खून किया था तो उसको उम्र कैद की सज़ा हुई। आज के दिन दोस्तों gypsy rose मिजोरी के ही एक करेक्शनल फैसिलिटी जेल यानी उसमें आज भी वो कैद है और 2023 में शायद उसको पेरोल मिल सकता है। अब दोस्तों ये कहानी तो यहाँ तक ही थी, काफ़ी दुखद कहानी है दोस्तों। और आप अभी सोच रहे होंगे कि उसकी माँ ने, उसके खुद की माँ ने ऐसा क्यों किया, तो उसका आंसर ये है कि उसकी माँ को एक बहुत ही बड़ी लेकिन रेयर एक मेंटल बीमारी है और इस बीमारी का नाम है munchausen सिंड्रोम by proxy. <laughs> सोचिए कैसा नाम है, लेकिन ये एक मेंटल बीमारी है और इस बीमारी में कोई भी पेरेंट्स या गार्जियन अपने बच्चों को मेंटली और फिजिकली अब्यूज़ करते हैं और उनको इस तरह का उनका हालत कर देते हैं कि उनके माइंड में ये रहे कि मेरे जो पेरेंट्स है वही सिर्फ मेरी दुनिया है, वही मेरे लिए अल्टीमेट है, अल्टीमेट केयर गिवर है और वो उनको छोड़कर कभी ना जाए। और उन बच्चों की जो ये हालत कर देते हैं, हैंडीकैप कर देते हैं, तो इससे मतलब जो बाहर की दुनिया है उससे इनके पेरेंट्स को अटेंशन मिलता है। तो ये काफ़ी ख़तरनाक बीमारी है दोस्तों। सोचिए, इस बीमारी के बारे में मैंने पहले भी पढ़ा हुआ है और ऐसे बहुत केसेस आप लोग को मिल जाएंगे। तो दोस्तों यही कहानी थी आज की। होप करता हूँ ये कहानी आपको अच्छी लगी है और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। जल्द मिलता है एक और कहानी के साथ। Thank you so much.